Principles of Systematics module 189 Mimicry. Mimicry basically refer to the similarities between species. Mimicry के अंदर क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म अपनी जो शक्ल है, अपना जो स्ट्रक्चर है या इवन अपना जो बिहेवियर है वो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की तरह बना लेता है। अब Mimicry की हम बहुत सारी टाइप्स पढ़ेंगे। अगर हम Mimicry की जनरल डेफिनेशन की बात करें तो mimicry is basically a form of symbiosis where species may mimic color pattern or even behavior with one of another organism due to one of the two reasons. अब ये दो रीजन जिसकी वजह से एक ऑर्गेनिज्म अपना जो स्ट्रक्चर है, अपना कलर या अपना बिहेवियर दूसरे ऑर्गेनिजम्स की तरह बना लेता है, उसकी दो रीजन हो सकती हैं। एक तो ये कि either to be able to get closer to the prey, एक प्रीडेटर है, उस प्रीडेटर ने प्रे तक पहुंचना है। अगर प्रीडेटर का एक डिफरेंट बॉडी स्ट्रक्चर है, डिफरेंट कलर पैटर्न है, तो जैसे ही वो प्रे के करीब आएगा तो प्रे फौरन से पहचान लेगा और वहां से भाग सकता है। तो प्रीडेटर की ख्वाहिश ये होती है कि वो किसी तरीके से अपनी जो सिमिलैरिटी है वो प्रे की तरह बना ले, ताकि जब वो प्रे के करीब आए तो प्रे को ये पता ही ना चले कि ये प्रीडेटर है। एक तो ये रीजन है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म की तरह अपना कलर, अपना बिहेवियर या अपना स्ट्रक्चर अडॉप्ट करता है, या फिर दूसरी reason to gain protection by attaining similarity with the predators और पॉइजनस स्पीशीज। बाज़ दफ़ा ये होता है कि किसी एक इलाके के अंदर एक से ज़्यादा स्पीशीज मौजूद हैं और ये जो स्पीशीज हैं ये बैड टेस्ट है फॉर एग्जांपल, लेकिन डिफरेंट स्पीशीज हैं। अब जब प्रीडेटर इनमें से किसी एक स्पीशीज के ऊपर अटैक करता है तो अटैक करने के बाद वो ये लर्न कर लेता है कि ये स्पीशीज प्लेटेबल नहीं है, इसका टेस्ट बैड है। इसी तरीके से वो दूसरी स्पीशीज के ऊपर, इसी तरीके से तीसरी स्पीशीज के ऊपर अटैक करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब तक प्रीडेटर तमाम स्पीशीज के ऊपर अटैक नहीं करेगा उसको ये मालूम नहीं होगा कि ये जो ग्रुप है ये प्लेटेबल नहीं है, ये नॉन प्लेटेबल है।
तो ऐसे बहुत सारे नॉन प्लेटेबल ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, वो एक जैसी अपीयरेंस बना लेते हैं ताकि इस ग्रुप में से किसी एक के ऊपर भी अटैक हो तो प्रीडेटर ये जान ले कि ये जो ग्रुप है ये नॉन प्लेटेबल है, प्लेटेबल नहीं है। इस तरीके से वो प्रोटेक्शन हासिल कर लेते हैं। इसी तरीके से दूसरा तरीका ये होता है कि एक स्पीशीज प्लेटेबल है, दूसरी स्पीशीज अनप्लेटेबल है, तो जो प्लेटेबल स्पीशीज है वो अपना जो स्ट्रक्चर है वो नॉन प्लेटेबल की तरह बना लेता है ताकि उसको भी प्रोटेक्शन मिल जाए। तो ये डिफरेंट स्ट्रेटजीज हैं जो कि एनिमल्स अडॉप्ट करते हैं। अब जो Mimicry है, Mimicry को हम डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। इसके अंदर बेट्सियन Mimicry है, मुलेरियन Mimicry है, वासमैनियन Mimicry है, मैनियन या पिकमैन Mimicry है, इसी तरीके से सेल्फ Mimicry. अब सबसे पहले हम बात करते हैं बेट्सियन Mimicry की। बेट्सियन Mimicry के अंदर क्या होता है? बेट्सियन Mimicry के अंदर बेसिकली एक जो प्लेटेबल स्पीशीज है, यानी ऐसी स्पीशीज जिसका टेस्ट अच्छा होता है, वो अपना कलर पैटर्न किसी ऐसे स्पीशीज के साथ मैच कर लेता है जो कि नॉन प्लेटेबल है। यानी एक जो अच्छे टेस्ट वाली स्पीशीज है वो अपना कलर पैटर्न ऐसे स्पीशीज से मैच कर लेते हैं जो कि अनप्लेटेबल है। अब ये जो स्पीशीज का जो कॉन्सेप्ट था, ये Mimicry का जो कॉन्सेप्ट था, ये 1862 के अंदर हेनरी डब्ल्यू बेट्स ने, जो कि एक इंग्लिश नेचुरलिस्ट था, इसने इंट्रोड्यूस करवाया था। इसके नाम की वजह से, इसको ऑनर देने की वजह से इसको हम बेट्सियन Mimicry कहते हैं। अब अगर हम इसकी एग्जाम्पल की बात करें तो इसके अंदर जो वासराय बटरफ्लाई है ये एक प्लेटेबल स्पीशीज है, यानी इस स्पीशीज से बिलोंग करने वाले जो इंडिविजुअल्स हैं उनका जो टेस्ट है अच्छा टेस्ट होता है। जबकि जो दूसरी स्पीशीज है मोनार्च, इस स्पीशीज के जो मेंबर हैं वो अनप्लेटेबल हैं और इनका टेस्ट बैड होता है क्योंकि इनके अंदर टॉक्सिक सब्सटेंसेस होते हैं। अब होता क्या है कि ये जो वासराय है ये अपना जो कलर पैटर्न है, अपनी जो रिजेम्बलेंस है वो मोनार्च बटरफ्लाई की तरह बना लेता है, ताकि जब प्रीडेटर इनको देखे तो उसको यही लगे कि ये भी मोनार्च की तरह बैड टेस्ट है। तो इस तरीके से ये जो स्पीशीज हैं वो प्रोटेक्शन हासिल करती हैं। तो इस किस्म की जो Mimicry है इसको हम बेट्सियन Mimicry कहते हैं। यानी बेट्सियन Mimicry के अंदर एक प्लेटेबल स्पीशीज ने अपने आप को ऐसे स्पीशीज की तरह बना लिया जो कि अनप्लेटेबल है टू गेट प्रोटेक्शन।